दोस्तों आखिर हमारे wrestle chatter को हुआ क्या है, Rohit Bhai ko hua kya है, उनके चैनल के ऊपर वीडियो क्यों नहीं आ रही, इस वीडियो के अंदर आपको सब कुछ पता लगने वाला है। रिसेंटली wrestle chatter यानी कि Rohit Bhai का एक वीडियो आता है उनके चैनल के ऊपर, जिसके अंदर वो बेड के ऊपर लेटे हुए थे। वो कहते हैं कि मैं काफ़ी ज़्यादा बीमार पड़ चुका हूँ दोस्तों, अभी मैं उस हालत में नहीं हूँ कि मैं वीडियो अपलोड कर सकूँ, अपने हेल्थ को मैं प्रायोरिटी देता हूँ। अगर मैं ठीक हुआ तो बहुत ही जल्द इस चैनल के ऊपर आपको मेरी videos देखने को मिलेंगे। दोस्तों इस वीडियो के अंदर आपको सब कुछ पता लगने वाला है wrestle chatter के बारे में, आखिर क्या बीमारी हो चुकी है wrestle chatter को, क्योंकि मैं भी wrestle chatter का बहुत बड़ा फैन हूं और दोस्तों मैंने चैनल भी wrestle chatter को देख के ही शुरू किया था। जो wrestle chatter के ओनर है यानी कि रोहित पंत, उनके साथ कुछ ना कुछ तो भी गड़बड़ी चल रही है। उनके एब्डोमिनल एरिया के अंदर इंजरी हो चुकी है, उसकी सर्जरी भी हो चुकी है और अभी के समय पर वो आईसीयू के अंदर मौजूद है और इस समय पर बंदा बोल नहीं पाता तो वो वीडियो क्या बना पाएगा दोस्तों। और दोस्तों ये सब कुछ इन्फॉर्मेशन मुझे थ्री डी एक्स चेतन से पता लग चुकी है। उन्हीं के चैनल के ऊपर उन्होंने वीडियो अपलोड किया था और सक्सेसफुली रोहित पंत की सर्जरी भी पूरी हो चुकी है, उनके जनरल वार्ड के अंदर शिफ्ट किया गया है। तो दोस्तों लड्डू बांटो, सारी की सारी खुशियां आने वाली है, क्योंकि रोमन रेंस से भी तगड़ा रिटर्न Rohit Bhai का होने वाला है। Rohit Bhai बहुत ही जल्द रिकवर करने वाले हैं, उसके बाद वो wrestle chatter के ऊपर वापस आएंगे, वापस आके कमाल कमाल के videos बनाएंगे, हम सबको एंटरटेन करेंगे। एक बार फिर से Rohit Bhai का जलवा youtube के ऊपर हमको देखने को मिलने वाला है। अगर आप भी हो तगड़े वाले फैन Rohit Bhai के, तो कमेंट सेक्शन में Rohit Bhai के बारे में कुछ ना कुछ ज़रूर से ज़रूर लिखिए। और जाते जाते सारे के सारे लोग वीडियो को लाइक और चैनल को कर दीजिए SUBSCRIBE और इस छोटे youtube को भी सपोर्ट कीजिए।